डूंगरपुर जिले में धंबोला थाना क्षेत्र के भंडारी गांव में आपस में झगड़ रहे पति पत्नी के बीच समझाइश करने आए युवक को अपनी जान से हाथ धोना पड़ा। बीच बचाव करने गए युवक को आक्रोशित पति ने सीने में मुक्का मार दिया, जिससे उसकी मौत हो गई। वारदात के बाद आरोपी मौके से फरार हो गया, जिसकी पुलिस तलाश कर रही है। धंबोला थाना पुलिस के अनुसार थाना क्षेत्र के भंडारी गांव निवासी रायचंद डामोर बीती रात शराब के नशे में अपने घर पहुंचा और पत्नी से झगड़ा करने लगा। झगड़े के दौरान पति रायचंद ने अपनी पत्नी कमुडी के साथ मारपीट भी शुरू कर दी। इस बीच कमुडी मदद मांगने के लिए भागकर अपने पड़ोसी पुरुषोत्तम पुत्र गौतम डामोर के घर पहुंची, जहां पर पुरुषोत्तम का भाई भवान सिंह एवं मेहमान आए थे। इधर नशे में धुत रायचंद डामोर भी अपनी पत्नी के पीछे पीछे पुरुषोत्तम के घर पहुंच गया और वहां पर भी अपनी पत्नी से झगड़ा करने लगा। इस दौरान भवान सिंह सिंह सहित ने पति पत्नी में हो रहे झगड़े को रोकने के लिए बीच बचाव किया। तभी रायचंद डामोर ने भवान सिंह के सीने में जोर से मुक्का मार दिया, जिससे भवान सिंह बेहोश होकर नीचे गिर पड़ा। बेहोशी की हालत में परिजन भवान सिंह को लेकर सीमलवाड़ा अस्पताल पहुंचे, जहां पर जांच के बाद डॉक्टर ने उसे मृत घोषित कर दिया। सूचना पर धंबोला थाना पुलिस अस्पताल पहुंची और शव को मोर्चरी में रखवाया। इधर वारदात के बाद आरोपी पति रायचंद डामोर मौके से फरार हो गया। शव का पोस्टमार्टम करा शव परिजनों को सौंप दिया। वहीं पुलिस ने आरोपी पति रायचंद की तलाश शुरू कर दी है।